हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल एक्सपर्ट Study में। फ्रेंड, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं एक बहुत ही अच्छी vacancy के बारे में। तो फ्रेंड, इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। फ्रेंड, vacancy होने वाली है केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती की। तो फ्रेंड चलिए फटाफट देखते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन में क्या दिया गया है। ठीक है फ्रेंड, पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग बिहार सरकार में वनपाल यानी कि Forester के रिक्त पदों पर पुरुष एवं महि-, महिलाओं उम्मीदवारों की सीधी नियुक्ति हेतु विज्ञापन। ठीक है फ्रेंड, पिछली बार जो vacancy आई थी फ्रेंड वो फॉरेस्ट गार्ड की थी और ये आपका Forester, ठीक है, वनपाल की vacancy होगी। तो फ्रेंड इसका देखिए, अ, महत्वपूर्ण डेट दिया गया है फ्रेंड, ऑनलाइन आवेदन पत्र प्राप्ति की अंतिम तिथि दस नौ दो हज़ार बीस रखी गई। ठीक है फ्रेंड, देखिए, अ, फ्रेंड, अ, मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। ठीक है, मैं आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। दो, दोस्तों, अ, विज्ञापन संख्या देखिए इसका, अ, चार दो हज़ार बीस रखी गई है विज्ञापन संख्या। और देख लेते हैं, पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग बिहार सरकार में, बिहार सरकार में वनपाल है ना फ्रेंड, Forester, जो कि इसका वेतनमान होने वाला है फ्रेंड उनतीस हज़ार दो सौ से बिरानवे हज़ार तीन सौ है ना। ये फ्रेंड लेवल फाइव की रिक्तियाँ होगी, जिसमें कुल पद दो सौ तिरसठ दो सौ छत्तीस है। ठीक है, इसमें कुल पद कितने हैं फ्रेंड, दो सौ छत्तीस है। इन पदों पर नियुक्ति हेतु सुयोग्य, अ, भारतीय पुरुष, अ, एवं महिलाओं उम्मीदवारों से विहित प्रपत्र में ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। ठीक है अ, फ्रेंड, अ, इस देख लेते हैं, अ, ये फॉर्म ऑनलाइन कब से हो रही है। ठीक है, इन पदों पर इन पदों पर नियुक्ति हेतु विज्ञापन संख्या चार दो हज़ार बीस यहाँ जारी किया जा रहा है। ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने का प्रक्रिया दिनांक सत्ताईस सात दो हज़ार बीस से प्रारंभ हो रही है फ्रेंड। चलिए फ्रेंड, उसके बाद देखते हैं इसकी शैक्षणिक योग्यता क्या रखी गई है। ठीक है, देखिए फ्रेंड, वनपाल पद पर आवेदन हेतु पात्रता, ठीक है, वह व्यक्ति जो भारतीय नागरिक हो, ठीक है, भारत के नागरिक हो। उसके बाद है कि अभ्यर्थी की शैक्षणिक योग्यता, ठीक है, ये, अ, ध्यान से देखिएगा फ्रेंड, वनपाल है ना, Forester पद पर भर्ती हेतु न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता मान्यता प्राप्त बोर्ड विश्वविद्यालय काउंसिल से इंटर विज्ञान अथवा समकक्ष उत्तीर्ण होगी। ठीक है फ्रेंड, यहाँ पे कहा गया है फ्रेंड कि इंटर, अ, विज्ञान होनी चाहिए। ठीक है, उसके बाद देखिए फ्रेंड, आयु देख लेते हैं, ठीक है, कि एज क्या रखी गई कि समान अनारक्षित वर्ग के पुरुष एवं महिलाओं के लिए न्यूनतम उम्र 18 वर्ष और अधिकतम उम्र 25 वर्ष रखी गई, ठीक है। यानी कि अनरिजर्व के लिए अनरिजर्व के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए फ्रेंड? 18 वर्ष और अधिकतम उम्र 25 वर्ष होनी चाहिए, जो कि इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लिए होना चाहिए फ्रेंड। जनरल के अनुसार ही होगा, ठीक है, जितना जनरल का रहेगा उतना ही ईडब्ल्यूएस का भी होगा। उसके बाद देख लेते हैं फ्रेंड पिछड़ा वर्ग, ठीक है। यहाँ पे देखिए कि पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुषों एवं महिलाओं के लिए न्यूनतम उम्र 18 वर्ष और अधिकतम उम्र 27 वर्ष रखी गई है। पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुषों एवं महिलाओं के लिए न्यूनतम उम्र 18 वर्ष और अधिकतम उम्र कितनी रखी गई है फ्रेंड? 27 वर्ष। उसके बाद देख लेते हैं फ्रेंड कि अनुसूचित जाति, ठीक है, और एवं अनुसूचित जनजाति एस सी एस टी के पुरुषों एवं महिलाओं के लिए न्यूनतम उम्र 18 वर्ष और अधिकतम उम्र 30 वर्ष रखी गई है। उसके बाद दिया गया है फ्रेंड कि बिहार सरकार में कार्यरत ऐसे सरकारी सेवक जिन्होंने कटऑफ तिथि तक नियमित सेवा में न्यूनतम तीन वर्ष की अवधि पूरी कर ली हो एवं जो इस प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लेना चाहे उनके लिए आयु सीमा में अधिकतम पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी। अभ्यर्थी की आयु की गणना मैट्रिकुलेशन अथवा समकक्ष परीक्षा के प्रमाण पत्र में अंकित जन्म तिथि के आधार पर होगा। उसके बाद देख लेते हैं फ्रेंड शारीरिक मापदंड क्या रखी गई, ठीक है। अभ्यर्थियों की शारीरिक मापदंड को देखेंगे। यहाँ पे देखिए फ्रेंड कि एक नंबर में देखिए, क्रमांक वन में देखिए कि न्यूनतम ऊंचाई जो होनी चाहिए, ठीक है, अनुसूचित जनजाति जाति के लिए 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए तथा अन्य के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है। यानी कि यूआर के लिए फ्रेंड एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट चाहिए और एस सी एस टी के लिए कितना चाहिए, 160 सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद देखिए फ्रेंड कि ये जो है आपका न्यूनतम सीना, ठीक है, न्यूनतम जो सीना होना चाहिए बिना फुलाए उन्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए एस सी एस टी के लिए और अन्य के लिए इक्यासी सेंटीमीटर होनी चाहिए। उसके बाद देखिए सीना का न्यूनतम फुला पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए। और उसके बाद है फ्रेंड चार नंबर में देखिए पैदल चलने की दक्षता, ठीक है, ये आपका चार घंटे में पच्चीस किलोमीटर होनी चाहिए। पैदल चलने की दक्षता जो होना चाहिए फ्रेंड चार घंटे में पच्चीस किलोमीटर, और फ्रेंड ये सभी के लिए होगा, ठीक है, चार घंटे में पच्चीस किलोमीटर। उसके बाद देख लेते हैं फ्रेंड महिलाओं के लिए क्या रखा गया है।
महिलाओं अभ्यर्थी के लिए फ्रेंड एक में देखिए कि न्यूनतम ऊंचाई जो रखी गई फ्रेंड, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए 155 सेंटीमीटर रखी गई है, जबकि अन्य के लिए 160 सेंटीमीटर रखी गई, ठीक है। और पैदल चलने की दक्षता फ्रेंड देखिए महिलाओं के लिए चार घंटे में चौदह किलोमीटर, ठीक है, चार घंटे में चौदह किलोमीटर एस सी एस टी के लिए और अन्य के लिए चार घंटे में चौदह किलोमीटर, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड अंत में देख लेते हैं, अंत में देख लेते हैं फ्रेंड ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया, ठीक है। पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग में वनपाल पद पर चयन हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की पद्धति अपनाई गई है, जो कि दिनांक सत्ताईस सात दो हज़ार बीस को ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की प्रक्रिया प्रारंभ की जाएगी। विहित पद्धति एवं प्रक्रिया के संबंध में अभ्यर्थी website W W dot C S B C dot Bihar dot nic N I C dot in पर विस्तार से बताया गया है। सभी अभ्यर्थी को निर्धारित मूल्य पर परीक्षा शुल्क के रूप में ऑनलाइन आवेदन पत्र का क्रय करना होगा। अब अब आवेदन पत्र की राशि का भुगतान ऑनलाइन माध्यम से करना होगा, ठीक है फ्रेंड। इसमें जो फ्रेंड होगा एप्लीकेशन फ़ी जो होगा वो आप ऑनलाइन करेंगे, ठीक है, यहाँ पे ऑफलाइन नहीं होगा। और फ्रेंड अंत में देख लेते फिर देख लेते हैं कि एप्लीकेशन फ़ी क्या रखी गई इस फॉर्म के लिए, एप्लीकेशन फ़ी क्या रखी गई फ्रेंड। तो अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग एवं अनारक्षित यानी कि समान वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए ऑनलाइन आवेदन पत्र का न्यूनतम मूल्य साढ़े चार सौ रुपये रखे गए हैं, ठीक है, चार सौ पचास रुपये रखे गए हैं। तथा अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए न्यूनतम आवेदन पत्र का मूल्य एक सौ बारह रुपये रखे गए हैं। और फ्रेंड ये जो राशि होगी ना फ्रेंड, ये आप ऑनलाइन के माध्यम से कर सकते हैं, ऑनलाइन माध्यम से कर सकते हैं, जो कि आप यूज कर सकते हैं net banking, credit card, debit card प्रयोग करने पर बैंक चार्जेज का वहन अभ्यर्थी को खुद करना होगा, ठीक है, करना होगा। देश में प्रचलित सभी क्रेडिट, डेबिट कार्ड एवं नेट बैंकिंग के ट्रांजैक्शन अनुमान होगा, ठीक है। तो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, और अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एप्लीकेशन फिल करके, ठीक है फ्रेंड।